नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से पीटी रिवीजन सीरीज दो हज़ार तेईस के अंतर्राष्ट्रीय संबंध के दूसरे सेशन में। आज हम बात करेंगे अगस्त दो हज़ार बाईस की उन इंपॉर्टेंट खबरों की, उन इंपॉर्टेंट घटनाओं की जो हमारी प्रीलिम्स परीक्षा दो हज़ार तेईस के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकती हैं। शुरू करते हैं। पहला हमारा है भारत मालदीव संबंध को लेकर के कुछ घटनाएं हुई थी अगस्त दो हज़ार बाईस में। तो उनमें एक इंपॉर्टेंट घटना ये थी कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो मालदीव के राष्ट्रपति के साथ द्विपक्षीय वार्ता कर रहे थे अगस्त दो हज़ार बाईस में। कौन कौन सी बातें की, क्या उन्होंने कहा, कौन कौन से पॉइंट्स पर डिस्कशन हुआ, वो हम इस चर्चा में देखेंगे। मेजरली जो चर्चा थी वो अंतर्राष्ट्रीय अपराध, यानी कि आपने देखा होगा कि कई बार अपराधी जो है वो समुद्र के रास्ते मालदीव तक पहुंच जाते हैं और फिर वहां पर अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण होने के कारण उनको वापस लाना मुश्किल हो जाता है और अवैध खासकर ड्रग्स की तस्करी का मामला मालदीव के साथ ज़्यादा जुड़ता है। आपने पिछले दिनों कुछ घटनाक्रमों में ऐसा भी देखा होगा जहां मालदीव का नाम बार बार आता है। तो जब मादक पदार्थों की तस्करी और आतंकवाद के लिए आवश्यक सामग्री जो वहां से एक्सपोर्ट होती है या एक आश्रयस्थली के रूप में प्रयोग की जाती है, उससे बचने के लिए उसके निवारक उपाय के रूप में भारत के प्रधानमंत्री ने बात की। तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय अपराध है, ये सारे एक सीरीज में चीजें हैं। आप देखिए, अंतर्राष्ट्रीय अपराध है और अपराध से आने वाले पैसे को आतंकवाद में प्रयोग किया जाता है और मादक पदार्थों की तस्करी के जरिए जो पैसा आता है उसको भी आतंकवाद में प्रयोग किया जाता है या फिर अलग अलग एजेंडाज के रूप में प्रयोग किया जाता है। भारत विरोधी गतिविधियों के तौर पर कई बार इस पैसे का प्रयोग किया जाता है, जो बार बार आप सुर्खियों में भी देखते हैं और बहुत बार इसकी पुष्टि भी हो चुकी है। तो तस्करों को रोकने के लिए, तस्करों पर लगाम लगाने के लिए, अपराधीकरण को कम करने के लिए और भारत से किसी भी प्रकार के अपराधी एस्केप करके मालदीव न जा सके, इस पर बेसिकली ये मीटिंग बेस्ड थी। अगस्त दो हज़ार बाईस में मीटिंग हुई है, हमारे लिए जानना जरूरी है। फिर एरिया जो है, अब देखिए ऐसा नहीं है कि जब एक मीटिंग होती है तो सिर्फ एक पक्ष की चर्चा होती है, उस पर बहुत सारे पहलुओं पर बात होती है। अब इन्होंने आतंकवाद पर, मादक पदार्थों की तस्करी पर और उस पैसे का क्या प्रयोग होता है उस पर चर्चा की, लेकिन साथ साथ इस एरिया में शांति बनी रहे, हिंद महासागर के एरिया में शांति बनी रहे, भारत के पड़ोसी देशों के साथ संबंधों को बेहतर करने की नज़र से भी ये कदम इंपॉर्टेंट हो सकता है और दोनों के बीच समन्वय अच्छा बना रहे, दोनों देशों के बीच ऐसा एक तालमेल बने जिससे भरोसा पैदा हो, जिससे अंतर्राष्ट्रीयकरण को और ज़्यादा सरलीकृत किया जा सके और अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो दोनों आराम से उसको सुलझा सकें, ये बातें की गई। फिर मालदीव सुरक्षा बल को चौबीस वाहन और एक नौसैनिक नाव उपलब्ध करवाई गई और बेसिकली ये जो इक्विपमेंट्स हैं इनका प्रयोग ड्यूअल यूज के लिए हो सकता है, यानी कि भारत भी उसको प्रयोग कर सकता है और मालदीव भी उसको प्रयोग कर सकता है अपने अपने प्रयोगों के अनुसार। कैसे? अगर मान लीजिए किसी अपराधी को पकड़ना है या किसी अपराधी के निरीक्षण के लिए प्रयोग करना है तो वो भारत ने उपलब्ध करवाया है इस नाव।
नौसैनिक नाव को। ठीक है, फिर पुलिस सुविधाओं पर कार्य किया गया। करीब इकसठ आइलैंड्स ऐसे हैं जहां पर पुलिस सुविधाओं के निर्माण में भारत सहयोग करेगा। अब आप इन चीजों को इनलाइन करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो जितने भी सहयोग के पॉइंट्स हैं ये कहीं वैक्यूम में नहीं है, ये सारे एक साथ आप जोड़ करके देख सकते हैं। जहां जहां भारत इनका प्रयोग कर सकता है, जहां जहां भारत के लिए आवश्यकता है या जहां जहां भारत को ये सूट करते हैं, वहां सहयोग भारत ने बढ़ाया है। इसके अलावा ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है, इसकी चर्चा हमने अपने पिछले एपिसोड यानी कि जुलाई वाले एपिसोड में हम इसकी बात कर चुके हैं। उसके बाद है जो मेन भारत के हस्ताक्षर हुए हैं जिन समझौतों पर, उनमें साइबर सुरक्षा है। ये अगेन आप इसको अपराधीकरण से जोड़ करके देखिए कि आजकल टेक्नोलॉजी का ज़माना है, इंटरनेट का दौर है, तो इंटरनेट के दौर में जितने अपराध इंटरनेट के जरिए हो सकते हैं या इंटरनेट का जहां जहां प्रयोग किया जा सकता है, तकनीक का प्रयोग किया जा सकता है, उस एरिया में दोनों देश सहयोग करेंगे। क्षमता निर्माण, एक तो हमने देखा कि पुलिस सुविधाओं के निर्माण में, उसके अलावा वाहन और नौसैनिक क्षमता बढ़ाने के लिए भारत मदद करेगा, और बाकी जो ऋण के जरिए भारत सहायता कर सकता है वो हम आगे देखेंगे, वो सहायता भारत मालदीव्स की करेगा। आवास अगेन इनसे रिलेटेड, और जो अन्य कई बार जैसे आपदा कहीं हो जाती है तो उसका जो आवास निर्माण है वो भारत करने में मदद करेगा। आपदा प्रबंधन, ये दोनों आप इसको साथ जोड़ करके देखिए कि आपदा के कारण कहीं आवास का विनाश हुआ है, क्षति हुई है, और उसका निर्माण भारत करने के लिए मदद करेगा, मॉनेटरी हेल्प मालदीव्स की करेगा। ठीक है, और जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होता है किसी देश का वो सुधारने में भारत मालदीव्स की मदद करने वाला है। सौ बिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय सहायता भारत देने वाला है। ये जो सारी परियोजनाएं हैं, एक तो आधारभूत और साथ ही जो पुलिस से संबंधित है, नौसेना से संबंधित है, आवास से संबंधित है, उनके लिए सौ बिलियन मिलियन डॉलर भारत देगा। फिर सुरक्षा सहयोग और N C P L E, ये एक लॉ से जुड़े हुए जो पिछले एपिसोड में हमने बात की थी, ये N C P C L वही है। आपने अगर नहीं देखा है तो हमारा जुलाई वाला एपिसोड देखिए, उसमें हमने मालदीव्स के साथ जो संबंधों की चर्चा की है उसमें N C P L E का एकदम विस्तार से वर्णन किया हुआ है। फिर पुनर्वास केंद्र, अब ये पुनर्वास केंद्रों का प्रयोग किस प्रकार से किया जाएगा, वो जो बाकी समझौते की शर्तें थी वो पब्लिक नहीं हुई है। हमारे लिए जो ज़रूरी है, आपको बस छह जो डिटेल्स हैं जो मेन याद रखनी है कि भारत और मालदीव्स के सहयोग के कौन कौन से बिंदु हो सकते हैं, और अगर कोई विशेष टर्मिनोलॉजी है या कोई विशेष जैसे ग्रेटर माले कनेक्टिविटी है तो आपसे पूछें कि ग्रेटर माले कनेक्टिविटी का संबंध किस देश से है या भारत इससे कैसे संबंधित है, तो आपको बताने में आसानी रहेगी, यही आपको जानना है। इसके अलावा एक जो चीज है Addu reclamation and shore protection project, यानी कि जो बाहरी एरियाज हैं, समुद्र से लगते एरियाज हैं, उनके प्रोटेक्शन के लिए अस्सी मिलियन अमेरिकी डॉलर और इसके साथ साथ drug detoxification and rehab centre के निर्माण के लिए भारत जो पैसे देने वाला है वो मदद की घोषणा भारत ने कर दी है मालदीव्स के साथ में। तो आप देखेंगे कि कुछ मेजर प्रोजेक्ट्स हैं जिन पर भारत और मालदीव्स काम कर रहे हैं, जिन जब प्रधानमंत्री गए तब इस चीज़ की चर्चा हुई और वो गए हैं अगस्त में।
और ग्रेटर माले की हमने बात की है। तो आप जुलाई वाला भी देख लीजिएगा, जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि मालदीव की उसमें हमने काफी चर्चा की है। इसके बाद है भारत मॉरिशस संयुक्त व्यापार समिति। तो भारत ने मॉरिशस के साथ एक संयुक्त व्यापार समिति की मेजबानी की है, इसका नाम रखा गया है सी ई सी पी ए। ये आपको याद रखना है, इसका पूरा होगा भारत मॉरिशस व्यापक आर्थिक सहयोग और भागीदारी समझौता। इसमें क्या किया गया है, भारत और मॉरिशस के ट्रेड को बैलेंस करने के लिए, अगर वो भारत के फेवर में नहीं है या भारत उसमें एक ओवरराइडिंग शक्ति है, तो मॉरिशस को भी वही रक्षोपाय लगाने के लिए भारत ने छूट दी है। क्या क्या उपाय किए गए हैं देखते हैं। दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत का कुल जो व्यापार था वो सात सौ छियासी मिलियन डॉलर था मॉरिशस के साथ, और दो हज़ार उन्नीस बीस में छह सौ नब्बे था, यानी कि बहुत अच्छी खासी ग्रोथ भारत ने मॉरिशस के साथ व्यापार में की है। लेकिन ऐसे में समस्याएं ये आती हैं कि एक पक्षीय वृद्धि ना हो जाए, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए भारत कुछ आयात कर रहा है तो व्यापार में वृद्धि में वो भी काउंट होगा, भारत का आयात भी काउंट होता है दोनों देशों के ट्रेड में। तो ऐसे में भारत चाहता है कि सारा जो ट्रेड का बैलेंस है वो या तो भारत के फेवर में रहे या न्यूट्रल रहे, भारत को नुकसान ना हो, इसके लिए ये द्विपक्षीय सहयोग किया गया है। और जो इसकी क्षमता है वो हम कैसे आंकेंगे? अब मान लीजिए भारत कोई वस्तु आयात करता है और उस वस्तु का आयात बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो भारत जो रक्षा उपाय कर सकता है, मसलन एक्साइज ड्यूटी लगाना है, उसके आयात को कम करना है, इस प्रकार के जो फैसले हैं वो भारत ले पाए, इसके लिए ये संयुक्त व्यापार समिति गठित की गई और ये समझौता किया गया। ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत के पास ये अधिकार है, मॉरिशस भी ऐसा कर पाएगा जब उसे लगेगा कि जो ट्रेड इम्बैलेंस है वो उसके पक्ष में हो रहा है, ठीक है, यानी कि किसी ट्रेड से अगर भारत को फायदा होता है तो फिर मॉरिशस अपने रक्षा उपाय लगाने उस पर शुरू करेगा। इसके बाद है ईरान परमाणु समझौता वार्ता। देखिए ये क्या है, दो हज़ार पंद्रह में जो परमाणु समझौता हुआ था उसको दोबारा से स्थापित करने के लिए एक बार चर्चाएं शुरू हुई थी, ईरान की तरफ से भी और जो वर्ल्ड ऑर्डर में ऊपर जो देश हैं उनकी तरफ से भी। तो परमाणु कार्यक्रम का जो ये दौर था, ये वार्ताओं का जो दौर था, इसको संयुक्त व्यापक परियोजना कहा गया था। लेकिन फिर धीरे धीरे ऐसा हुआ कि वर्ल्ड ऑर्डर इस प्रकार से चेंज होने लगा कि दुनिया के बाकी जो देश हैं वो या तो ईरान के खिलाफ हो गए, या जब उनको ईरान में अपने आर्थिक हित नहीं दिखे तो वो दूसरे देशों के साथ अलाइन हो गए और अमेरिका द्वारा आरोपित जो प्रतिबंध थे उनका समर्थन करने लगे और ईरान को वर्ल्ड ऑर्डर में काफी पीछे धकेल दिया। साथ ही उसकी आर्थिक हालत भी खराब हो गई। तो इस वजह से ताकि ईरान मेन स्ट्रीम में आ जाए, रशिया, चाइना और जो अमेरिका के खिलाफ ही गुट के जो देश हैं उनकी पहल के बाद ये चर्चाएं दोबारा शुरू हो गई हैं संयुक्त व्यापक कार्य योजना पर। और मार्च दो हज़ार बाईस के बाद पहली बैठक हुई अगस्त दो हज़ार बाईस।
उसके बाद इसका मसला क्या है, ये करना क्या चाहती है ये कार्य योजना। इस कार्य कार्य योजना का एकमात्र उद्देश्य है ईरान पर जो प्रतिबंध लगे हैं वो वेस्टर्न पावर्स धीरे धीरे हटा लेंगे और उनके बदले ईरान अपने परमाणु कार्यक्रम को सिर्फ नागरिक प्रयोग तक सीमित करेगा। इसका अर्थ ये हुआ कि ईरान परमाणु ऊर्जा का सिर्फ उतना ही प्रयोग कर पाएगा जो आई ए ई ए द्वारा समर्थित है या उसकी लिमिट्स के अनुसार है, यानी कि जिससे आप रिएक्टर्स बना सकते हैं, बिजली बना सकते हैं। इसका कहने का अर्थ यह है कि आप परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम को नहीं चला सकते, आप परमाणु बम नहीं बना सकते, नब्बे परसेंट से ज्यादा आप प्योरीफाई नहीं कर सकते अपने यूरेनियम को। इसका सीधा सीधा अर्थ ये हुआ। और इसके एवज में अमेरिका और जो बाकी देशों ने प्रतिबंध लगाए हैं वो धीरे धीरे लिफ्ट ऑफ कर लिए जाएंगे। इसके लिए बातचीत चल रही थी दोनों देशों की। तो जो पांचों सदस्य हैं, अमेरिका है, ये हम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात कर रहे हैं, यू एन एस सी की, तो अमेरिका, रूस, फ्रांस, चीन और यूनाइटेड किंगडम जो है उनके साथ ये समझौता होना है। जब वो अलाउ करेंगे, जब वो कहेंगे, जब सबकी सहमति होगी ईरान को लेकर के, तब ये बातचीत आगे बढ़ सकती है। और इसमें से रूस और चीन जो है वो दोनों साथ हैं ईरान के, और अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम एक पेज पर इस पर है। फ्रांस अभी भी थोड़ा बहुत न्यूट्रल पक्ष में रहता है, लेकिन वो ज्यादा उनकी ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न है, वो अपने आप को ज्यादा अलाइन नहीं करता है अमेरिका के साथ। तो ये दोनों के बीच करार होने की बातचीत चल रही है। ईरान का ये कहना है कि वो आई ए ई ए द्वारा समर्थित जो सीमा है उस तक ही संवर्धन करेगा अपने यूरेनियम का। लेकिन जब दो हज़ार अठारह में अमेरिका के प्रधानमंत्री थे डोनाल्ड जे ट्रंप, उनके द्वारा जो प्रतिबंध आरोपित किए गए, उसके बाद ईरान ने जो दो हज़ार पंद्रह में वार्ताएं शुरू हुई थी उनसे पीछे हटना शुरू कर दिया, और जायज भी था। ईरान अपने कार्यक्रम से पीछे हटा। ईरान ने कहा कि हम अब अपने परमाणु ऊर्जा का प्रयोग जैसे हम चाहेंगे वैसे करेंगे, क्योंकि वेस्ट जो है, अमेरिका जो है, हम पर प्रतिबंध आरोपित करता है जो प्रतिबंध नाजायज हैं। उसके बाद ईरान ने अपना जो संवर्धन कार्यक्रम था, यूरेनियम संवर्धन कार्यक्रम, उसको वापस से शुरू किया। जो टॉक्स चल रही थी जे सी पी ओ ए के द्वारा, उनको होल्ड पे रखा और अपनी जो संवर्धन दर है उसको तीन प्रतिशत साढ़े तीन प्रतिशत से बढ़ाकर करीब बीस फीसदी कर लिया। और अगर आपको याद हो, अगर आप फॉलो कर रहे हो, तो हमने इसे भी कवर किया कि ईरान ने पचासी परसेंट से ज्यादा संवर्धन कर लिया है अपने यूरेनियम का। और आप जानते होंगे कि परमाणु बम बनाने के लिए करीब नब्बे परसेंट तक संवर्धन की आवश्यकता है और ऑलरेडी साठ परसेंट को पार कर चुका है ईरान। अगस्त दो हज़ार बाईस में साठ फीसदी पार किया। उसके बाद अभी हाल ही में फेब में हमें पता चला है कि पचासी परसेंट से ज्यादा संवर्धन किया जा चुका है। अब इसके आप कनोटेशंस देखिए कि अगर ये होता है तो ईरान परमाणु बम बना लेगा और परमाणु बम बनाने के बाद वो किसी को भी धमका सकता है, डरा सकता है या अपने टर्म्स पर किसी के साथ समझौते कर सकता है। तो वेस्ट चाहता है कि ऐसे किसी देश के पास कोई परमाणु हथियार ना आए जो उसके साथ अलाइंड ना हो। ठीक, आगे इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में एक बार फिर से युद्ध विराम हो गया है। आपने अगर इजराइल और फिलिस्तीन का विवाद नहीं जाना है तो आप Drishti I A S channel पर हिंदी पर जाइएगा, वहाँ पर सर्च कीजिए इजराइल और पैलेस्टीन, वहाँ आपको पूरा वीडियो मिलेगा, वो आप देखिए, दो ढाई तीन घंटे की ड्यूरेशन का आपको वीडियो मिलेगा, वो विवाद समझिए। उसके बाद आप जानेंगे कि कैसे लगातार छोटी छोटी छिटपुट घटनाएं होती रहती हैं पैलेस्टीन और ईरान के बीच में। हिंसा हो, अगस्त दो हज़ार बाईस में ये हिंसा हुई थी, उसमें काफ़ी लोग मारे भी गए थे, करीब पंद्रह बीस लोग मारे गए थे, लेकिन बाद में युद्ध विराम की घोषणा कर दी गई थी। तो शुरुआत में ही दो हज़ार बाईस की शुरुआत में जेरूसलम की अल अक्सा मस्जिद में फिलिस्तीनी और इजरायली पुलिस जो है उनके बीच तनाव बढ़ा था। ये बहुत बड़ा मामला हुआ था, बहुत बड़ा इशू हुआ था। इसी के कारण शायद आपने इजराइल पैलेस्टीन का जो विवाद है उसको समझा होगा। तो ये जो संघर्ष है ये आज का नहीं है, ये बहुत पुराना है, ये बहुत पुराना संघर्ष है। तो ये जो छिटपुट घटनाएं हैं, ये जो छोटे मोटे विवाद हैं, इनसे हमें एक एज ये मिलता है कि हम बार बार किसी सब्जेक्ट का रिविजन कर सकते हैं, और इसीलिए शायद इनकी प्रासंगिकता भी है। अब उसमें इजराइल पैलेस्टीन विवाद में नाइनटीन फोर्टी सेवन में यू एन में मूल विभाजन योजना के अनुसार जेरूसलम को एक अंतर्राष्ट्रीय शहर के रूप में प्रस्तावित किया गया था कि दोनों इस शहर पर लड़ने के बजाय इसे एक अंतर्राष्ट्रीय शहर बना दिया जाए, जहां पर या तो दोनों का बराबर अधिकार हो या किसी का ना हो, या अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का अधिकार हो। लेकिन अब दोनों की भावनाएं जुड़ी हैं तो दोनों के साथ विवाद भी बढ़ते चले जाते हैं। बात करें अगर इतिहास की तो नाइनटीन फोर्टी एट में फर्स्ट अरब इजराइल वॉर में इजरायलियों ने लगभग जो हिस्सा है शहर का, जेरूसलम का, उसके आधे हिस्से पर, जो कि ये पश्चिमी हिस्सा है, यहाँ पर कब्जा कर लिया था, और पूर्वी हिस्सा जो है जहाँ पर ये हरम अल शरीफ अवस्थित है, वहाँ पर जॉर्डन ने कब्जा कर लिया था। उसके बाद नाइनटीन सिक्सटी सेवन में एक बार फिर से लड़ाई होती है। नाइनटीन सिक्सटी सेवन की लड़ाई में छः दिन का युद्ध चला था और इजराइल और अरब राज्य जो है वो उसमें एक पार्टी थे, मेजरली उसमें जॉर्डन, सीरिया और मिस्र शामिल थे। इसके बाद जो अल अक्सा मस्जिद पर नियंत्रण करता था वक्फ मंत्रालय जॉर्डन का, उसने अपना नियंत्रण रखना बंद कर दिया, अपने सारे कार्यों को सीज कर दिया। और नाइनटीन सिक्सटी सेवन के इस वॉर के बाद ही पूर्वी यरूशलेम पर कब्जा कर लिया था और उसका विलय कर लिया था इजराइल ने, जो जॉर्डन के नियंत्रण में उस वक्त था। तो ये छोटा सा इतिहास है, लगातार छिटपुट घटनाएं होती रहती हैं, वॉर दोनों के बीच में चलता रहता है। लेकिन जब इजराइल ने विस्तार शुरू किया जेरूसलम पर और वहां पर बस्तियां बसानी शुरू की, तो इजराइल और पैलेस्टीन के बीच में मुख्य विवाद शुरू हुआ। इजराइल कहता है कि उनका इंटीग्रेटेड और फॉरएवर कैपिटल यही है, जबकि पैलेस्टाइन इसको बिल्कुल नहीं मानता है और ना ही इसको रिकग्नाइज करता है।
इसके बाद है भारत, अगस्त दो हज़ार बाईस में ये घटना और हुई, भारत पाकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र सैन्य पर्यवेक्षक समूह को लेकर के किसे नियुक्त किया गया वो देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव थे अर्जेंटीना के rear admiral Guillermo Pablo Rios, उनको पर्यवेक्षक नियुक्त किया गया भारत और पाकिस्तान के बीच में सैन्य परि जो सैन्य घटनाएं होती रहती हैं छिटपुट, उनका पर्यवेक्षण करने के लिए कि किसी प्रकार की कोई मिस हैपनिंग ना हो, किसी प्रकार से जन और धन का कोई नुकसान ना हो किसी भी देश को। स्थापना जनवरी उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। कश्मीर वॉर आपको याद होगा, ये कश्मीर के विलय से संबंधित है। सैंतालीस अड़तालीस में महार आपको जो पुरानी कश्मीर की कहानी है कि महाराजा हरि सिंह वाली और उसके बाद पाकिस्तान का कैसे कबायलियों का हमला होता है, भारत यू एन चला जाता है, यू एन का रेजोल्यूशन और वो सारी जो कहानियां हैं इस प्रकार से, तो इसे प्रथम कश्मीर कहा जाता है। उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस के बाद में भारत संयुक्त राष्ट्र में लेकर के चला गया और उसी वक्त यू एन एस सी से संपर्क किया गया। तो जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस में यू एन सिक्योरिटी काउंसिल ने पहले तो विवाद की जांच की और फिर इसकी मध्यस्थता करने के लिए दोनों देशों के बीच में और इंटरनेशनल कम्युनिटी को इसमें इंगेज करने के लिए उन्होंने तीन सदस्यों की एक संयुक्त राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की और संकल्प यानी कि इसे रेजोल्यूशन बोलते हैं, रेजोल्यूशन उनतालीस को अपनाया। और उन्नीस सौ अड़तालीस में बाद में जाकर के रेजोल्यूशन सैंतालीस के अनुसार यू एन सी I P को U N M O G I P के रूप में पुनर्गठित कर दिया गया, जो आज ये काम करती है। ये हुआ है भारत और पाकिस्तान से संबंधित। इसके बाद भारत और यू के के संबंधों की बात करते हैं तो ग्रांट थॉर्टन की Britain meets India B M I report है, उसके अनुसार भारत और यू के के बीच जो कुल व्यापार है वो दो हज़ार तीस तक दुगना होने की उम्मीद है। यानी कि भारत और यू के आप जितना व्यापार करते हैं वो दुगना हो जाएगा। उसके लिए पैरामीटर्स हैं, कौन कौन से पैरामीटर्स पर भारत को काम करना होगा, कौन से टैक्सेस और जो प्रोसेसेस है उसको भारत ने नियमित करना होगा। ये लक्ष्य जो है ये मुक्त व्यापार समझौते और निवेश को बढ़ाकर ही किया जा सकता है। और भारतीय उद्योग परिसंघ जो है उसके साथ व्यापारिक साझेदारी जब ब्रिटेन बढ़ाएगा, यू के बढ़ाएगा, उसके बाद ही दुगना हो सकता है भारत और यू के का व्यापार, ऐसा कहा गया बी एम आई के अंतर्गत। भारत जो है वो व्यावसायिक सेवाएं देने के मामले में पहले नंबर पर है, सबसे ज़्यादा व्यापारिक सेवाएं भारत यू के को देता है और इसकी कंपनियां भी शीर्ष पर हैं। इसमें महाराष्ट्र पहला सबसे बड़ा निवेशक गंतव्य है जहां पर कंपनीज आती हैं यू के की खासकर, उसके बाद राजधानी दिल्ली है और उसके बाद कर्नाटक, और ये मेजरली बैंगलोर वाला इलाका है। तो यहाँ पर जो सर्विस एक्सपोर्ट्स भारत करता है वो यू के के लिए करता है और सबसे पहला और सबसे बड़ा गंतव्य भारत ही है यूके के लिए। दो हज़ार इक्कीस बाईस के दौरान जो कुल व्यापार था इकतीस बिलियन डॉलर था और इसके साथ भारत जो है वो सबसे बड़ा छठा निवेशक बन गया था यूके का। इसके अलावा जो एफ डी आई है जो भारत में आती है वो पाँच पॉइंट चार परसेंट यूके की है। यूके इतना एफ डी आई भारत के अंदर इन्फ्लक्स करता है। दो हज़ार बाईस में यूके के साथ जो वस्तु और सेवा है उनका व्यापार हम पहले बात कर चुके हैं इतना ही था, जो बढ़ करके इतना हुआ है। दो हज़ार पंद्रह में उन्नीस बिलियन डॉलर था। तो लगातार बढ़ रहा है। भारत ने बहुत सारे काम भी किए हैं, इसमें ब्रेग्जिट का भी एक रोल है। जब से ब्रेग्जिट हुआ है उसके बाद से भारत का व्यापार लगातार बढ़ा है, क्योंकि यूके अपनी पॉलिसीज पर और ज़्यादा फ्री हो गया है डिसीजन लेने के लिए, इसलिए दोनों का व्यापार बढ़ा है। अब कंपनीज की बात कर लेते हैं। छह सौ अठारह कंपनीज भारत में काम करती हैं यूके की, जो लगभग साढ़े चार लाख लोगों को रोजगार देती हैं और जो इनकी टोटल आवक है, जो कारोबार है, वो तीन हज़ार छह सौ चौंतीस बिलियन रुपए है। इतने रुपए में है, डॉलर्स में नहीं है। इसके बाद भारत ने अगस्त दो हज़ार बाईस में नाविकों के लिए ईरान के साथ एक समझौते पर साइन किए। ये समझौता क्या कहता है, क्या ये अंतर्राष्ट्रीय मानकों पर है या भारत और ईरान के मध्य एक द्विपक्षीय समझौता है? नहीं, ये एक अंतर्राष्ट्रीय मानकों पर स्थापित समझौता है। इसे कहा जाता है प्रशिक्षण, प्रमाणन और निगरानी मानकों पर अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय के प्रावधानों के अनुसार समझौता। भारत और ईरान दोनों ने अपने व्यापारी जहाजों पर कौन उनके मालिक होंगे, उनके अधिकारी कौन होंगे और निगरानी कर्मी कौन होंगे, दोनों देशों के आपस में उनको निर्धारित करने वाले मानकों का एक समझौता किया है। यानी कि जब दोनों देशों की सीमा से कोई जहाज गुजरेंगे, चाहे वो मालवाहक हो या कैरियर विमान हो, वाहक पोत हो, जो भी हो सकते हैं, उनकी को रूल रेगुलेशन से किससे बांधा जाएगा, वो समझौता ये है। तो S T C C W को कहा जाता है नाइनटीन सेवेंटी एट में इसे अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन जिसे I M O कहा जाता है उसके कन्वेंशन द्वारा अपनाया गया था। बाद में इसमें बहुत सारे चेंजेस भी हुए हैं, लेकिन रेटिफाई जो है नाइनटीन एटी फोर में हुआ है और नाइनटीन नाइंटी फाइव में इसमें व्यापक संशोधन एक बार किया जा चुका है। ये क्या करेगा, नाइनटीन सेवेंटी एट के बाद से इसका कार्य क्या है कि दोनों देशों में जो भी मालवाहक पोत होते हैं उनको निगरानी कैसे रखी जाएगी, उनकी उनका प्रशिक्षण कैसे होगा, उनको प्रमाणित कैसे करेंगे कि कोई व्यक्ति समुद्र में रहने के लिए प्रशिक्षित है या निगरानी के लिए प्रशिक्षित है या जहाजों पर रहने के लिए प्रशिक्षित है, इसके लिए मानक तय किए गए हैं, न्यूनतम मानक है। और ये उन देशों पर भी लागू होता है जो इस कन्वेंशन के पार्ट नहीं है, जिन्होंने इसे रेटिफाई नहीं कर रखा है। ठीक है, और जो देश भी आएगा किसी भी बंदरगाह पर, अगर मान लीजिए ईरान एक सिग्नेटरी है, भारत एक सिग्नेटरी है S C T T W का, तो अगर इस कन्वेंशन का भारत सिग्नेटरी है और कोई और मालवाहक पोत आता है तो उसको भी इसका पालन करना पड़ेगा।
इसके बाद है खनिज सुरक्षा साझेदारी, इसे एम एस पी कहा जाता है। एम एस पी एक ऐसा संगठन है बहुत सारे देशों का, करीब ग्यारह देश उसमें संगठन में हैं और भारत भी उसका एक हिस्सा होना चाहता था, लेकिन जो अगस्त दो हज़ार बाईस में मीटिंग हुई तो भारत खनिज सुरक्षा साझेदारी का हिस्सा नहीं बन सका। ये एक अमेरिका लेड ग्रुप है जिसमें ग्यारह देश मेनली हैं। अमेरिका है, Australia, Canada, Finland, France, Germany, Japan, Korea गणराज्य यानी कि हम साउथ कोरिया की बात कर रहे हैं, स्वीडन, यूनाइटेड किंगडम और यूरोपीय आयोग इसमें शामिल है। ठीक है, तो ये देश क्या करते हैं, ये कोबाल्ट, निकल और लिथियम जैसे जो खनिज हैं, जो रेयर अर्थ एलिमेंट भी हो सकते हैं, जिनकी क्वांटिटी बहुत कम होती है, जो एक्सट्रैक्ट करने में भी उतने ही मुश्किल होते हैं, उन पर किसी का आधिपत्य न हो जाए, कोई ऐसा गठबंधन न बना ले, कोई सिंडिकेट न बन जाए किसी देश की निगरानी में, जिससे उन सारे रिसोर्सेज को कैप्चर करके एक देश में स्टोर कर दिया जाए। मसलन चीन को लेकर के ये खतरा था, तो चाइना का आधिपत्य न हो जाए इन सारे रिसोर्सेज पर, या वो दूसरे देशों से खरीद ना ले और फिर पूरी दुनिया में इनकी कमी ना हो जाए, इसके लिए संगठन है। और चीन के आधिपत्य को रोकने के लिए भूवैज्ञानिक बंदोबस्त इसको कहा जाता है, वो करने के लिए ये ग्यारह के ग्यारह देश साथ साथ आए हैं। खबर ये बनी थी कि भारत को इसका पार्ट नहीं बनाया गया है, तो हमें इसको जान लेना जरूरी था। अब देखिए, इन खनिजों की मांग भी ज्यादा है, कोबाल्ट, निकल, लिथियम इस प्रकार के जो खनिज है वो आजकल हमारे हर प्रकार के बैटरीज में यूज होते हैं, और जो हमारे सारे डिवाइसेस हैं लगभग सोलर एनर्जी पर जो बेस्ड होंगे उनमें भी इनका प्रयोग किया जाता है। तो इनकी कमी ना हो जाए, ठीक है, क्योंकि वैश्विक उत्पादन का करीब सत्तर फीसदी और साठ फीसदी कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य और पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना इनको कंट्रोल करते हैं। अब सोचिए कि दो देशों के पास इतने सारे संसाधन हैं, तो वो पूरी दुनिया को इसके लिए वंचित कर सकते हैं, और ऐसा ना हो ये सुनिश्चित करने के लिए ये साझेदारी की गई है। फिर है trans Himalayan multi dimensional connectivity. ये आप जानते होंगे कि Belt and Road Initiative China का ही, ये उसी का एक हिस्सा है, और दो हज़ार उन्नीस में इस नेटवर्क को, इस गलियारे को प्रस्तावित किया गया था। Network trans Himalayan network multi dimensional connectivity इसे नेटवर्क कहा जाता है, जो कि हायर हिमालय जैसे ट्रांस हिमालयाज कहा जाता है, वहां से निकाल के जापान और चाइना के बीच में एक प्रस्तावित आर्थिक गलियारा है। तो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अंतर्गत भी है, और इसका जो एम है वो बंदरगाहों और सड़कों की कनेक्टिविटी को बढ़ाना है। बेसिकली चीन को हर देश के साथ अपनी कनेक्टिविटी बढ़ानी है, उसके मुख्तलिफ कारण है चाइना के पास, वो करने के लिए इसे चाइना प्रोसीड कर रहा है। उसमें रेलवे आ गया, हवाई जहाज वाला आ गया, संचार का आ गया, टेलीकम्युनिकेशन का आप लाइंस बिछा सकते हैं, पाइपलाइंस के जरिए भी इसे आगे बढ़ाया जा रहा है पाकिस्तान के रास्ते। तो चाइना और बाकी जो एशियन कंट्रीज बचती हैं या उसके जो पड़ोसी देश हैं उसके साथ सहयोग बढ़ सके चीन का, इसके लिए चाइना ऐसा करना चाह रहा है और उसके एकीकरण को और ज़्यादा मजबूती मिलेगी। ये आप देखिए, यहाँ से काठमांडू से चल के ये रसावा गादी है, उसके बाद केरुंग है, और ये शिगस्ते से होते हुए यहाँ लहासा तक जाएगा। तो ये पूरा भूटान तक, और फिर यहाँ से हो सकता है कि चाइना का भूटान में भी एंटर करने का प्लान हो, क्योंकि डेट ट्रैप पॉलिसी है चाइना की, वो किसी को भी अपने आर्थिक हितों के हिसाब से मैनिपुलेट करके उन्हें यूज़ कर सकता है, जो कि नेपाल के साथ हुआ, जो कि पाकिस्तान के साथ हुआ। ठीक है, तो thank you so much. हमारा दूसरा सेशन अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को लेकर यही खत्म होता है। आपके राय, सुझाव, प्रतिक्रिया जो भी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। इसके अगले एपिसोड में हम बात करेंगे सितंबर दो हज़ार बाईस की कुछ अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से इम्पोर्टेंट न्यूज़ की। तो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय देने के लिए। जुड़े रहिए, देखते रहिए Drishti I A S.